जय हिंद साथियों, मैं हूँ निम्मी कुकरेती और Uttarakhand Pahadi Rasoi में आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हम जो है उत्तराखंड में बनने वाली जो पहाड़ी रेसिपी है और पारंपरिक रेसिपी है वो शेयर कर रहे हैं। ये जो है प्याज के पत्ते हैं, हरे पत्ते, और इसके साथ में प्याज भी लगे हुए हैं। लोकल जो है प्याज के पत्ते हैं ये। तो हम जो है इससे प्याज की पिठवाणी बनाएँगे और पिठवाणी बनाने के लिए हमें जो है ये प्याज जो दाने वाला है, ये प्याज नहीं चाहिए, हमें जो है इसके पत्ते चाहिए होंगे। जितने भी ये हरे पत्ते हैं, ये देखिए एकदम फ्रेश पत्ते हैं ये। तो इस जो रेसिपी है इसके लिए जो है फ्रेश पत्तों की ही जो है आवश्यकता होती है। तो साथियों, हमें इसके लिए प्याज के फ्रेश और ताज़े ताज़े जो है जिसे बोलेंगे हम पत्ते चाहिए। और इसके जो प्याज के दाने हैं, ये देखिए जो ये प्याज के दाने हैं, इनको हम निकाल लेंगे। और जो इसकी डंडियाँ हैं वो भी ये देखिए, इसमें जो है पत्ता हम मैंने निकाल लिया था और ये ये पूरी डंडी जो है इसे साइड में कर लेंगे। इसी तरह से जो बाकी प्याज हैं, इस तरह से हम इनको पत्तों को अलग से निकाल लेंगे। ये देखिए, अगर मैं इसको निकालना चाहूँ तो इसको हम यहाँ से कट कर लेंगे ये। और जो पत्ती है, पत्ती का हम जो है पिठवाणी बनाएँगे और ये जो है इसको दूसरी रेसिपी में हम यूज़ कर लेंगे। तो इस तरह से हम सारे प्याज को पहले हम पत्तियाँ अलग कर लेंगे, उसके बाद हमें इन्हें साफ धो लेना है, एकदम क्लियर करके साफ पानी से तीन चार बार हम इनको धो लेंगे और उसके बाद हमें ऐसे ही काट लेने हैं जैसे हम सब्जी के लिए काटते हैं। तो अच्छे से साफ करके इन्हें सब्जी के लिए हम काटेंगे। ये देखिए, ये झंगोरा है, झंगोरा यानी जिसे सवा भी बोलते हैं। तो सवा मैंने दो बड़े चम्मच ले लिए हैं और इसको एक दो घंटे के लिए हम भिगा लेंगे, के लिए हम भिगा लेंगे। कम से कम डेढ़ से दो घंटे भीग जाएगा तो बहुत अच्छे से इसका यूज हम कर सकते हैं। और इसके साथ ही हमने दो लाल बड़े टमाटर ले लिए हैं, इनको काट के ले लेंगे। और लहसुन की दस बारह कलियां और तीन हरी मिर्च ले ली हैं, इनको हम काट के पीस के यूज़ करेंगे। और साथ में यह है जो हरी प्याज है, इसको अच्छे से धो लेंगे और साफ करके काट लेंगे। प्याज के सारे पत्ते हमने काट लिए हैं, न इन्हें हमने बहुत बारीक काटा है और न ही हमने इसे बहुत बड़े बड़े काटे हैं। तो इसको इस तरह से हम काट लेंगे। तो सारे पत्ते हमने काट लिए हैं और इसके साथ ही हमने <clears throat> जो ये झंगोरा था इसको भी हमने पीस लिया और टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन ये भी हमने जो है मोटा मोटा पीसा है। और आप ये देखिए, इसको बहुत बारीक हमने पेस्ट नहीं बनाना है। ये देखिए, इतना हमने इसको मोटा मोटा पीसना है। इसके साथ ही हमने ये धनिया ले लिया है और थोड़ा सा हम जो है इसमें जखिया डालेंगे तड़के के रूप में। तो साथियों, ये मुख्य मुख्य सामग्री है, इसको हम साइड रख लेते हैं और कढ़ाई को रख लेते हैं गैस पे और तेल हम गरम कर लेंगे।
तो साथियों, तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें तड़का डालेंगे। सबसे पहले हम आधा चम्मच जखिया डालेंगे और उसके बाद जो ये क्रश किया हुआ धनिए के बीज हैं, इसको डाल लेंगे। अब टमाटर और लहसुन जो हमने पीस के बनाया है, हरी मिर्च, उसको डाल लेंगे और इसको हम तड़के के साथ थोड़ा मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले में हमने हल्दी डाल दी है आधा चम्मच। इसके साथ ही हम अब डालेंगे इसमें, ये देखिए लाल मिर्च। और लाल मिर्च के बाद ये हमने नमक डाल दिया है स्वाद के हिसाब से। अब हम अब हम इसमें डालेंगे धनिया, जीरा और थोड़ी सी काली मिर्च जो है पीस के रखी हुई है। इसका हमने मसाला तैयार किया है तो ये हमने डाल दिया है। अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं और थोड़ी देर इसे हम पका लेंगे ताकि जो है इसका तेल सेपरेट हो जाए। चेक कर लेते हैं और ये देखिए अच्छे से जो है टमाटर पक गए हैं। अब जो थोड़ा थोड़ा हमने थोड़ा मोटा मोटा पीसा था, टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं मसाले के साथ में, तो इसका जो है एकदम बढ़िया टेस्ट आएगा। अब हम सब्जी डाल दे रहे हैं। हरी सब्जी जो हमने हरी प्याज काटी है वो हमने डाल दी है और मसाले के साथ हम जो है इसे मिक्स कर लेते हैं। अब मसाले के साथ अच्छे से ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे पका लेंगे दो तीन मिनट। तो सब्जी को चेक कर लेते हैं और ये देखिए सब्जी बहुत अच्छे से पक चुकी है। इसमें से थोड़ा सूखी सब्जी हम निकाल लेते हैं ताकि बाद में ये रोटी के साथ भी खाई जा सके, क्योंकि सब्जी की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा है इसलिए हम थोड़ा निकाल रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने झंगोरे का पेस्ट बनाया है उसको हम अच्छे से घोल लेते हैं और इसको घोलने के बाद हम इसमें डाल लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा जो है बना हुआ है और इसको हम फटाफट मिला देंगे, वरना ये बहुत जल्दी चिपक भी सकता है या इसमें लंग्स पड़ सकते हैं। अब हम इसमें गर्म पानी डाल देते हैं। ठंडा पानी डालने से स्वाद जो है ख़राब भी हो जाता है, तो हम गर्म पानी का यूज़ करेंगे। आप भी जो है जब भी सब्जी कोई बनाएं तो उसमें गर्म पानी का यूज़ करें। तो ये भी एक टिप है।
अब हम आवश्यकता के हिसाब से इसमें पानी डाल लेते हैं जितना हमें चाहिए, क्योंकि बाद में इसने गाढ़ा होना है, हमने इसमें झंगोरा पीस के डाला है। अब इसको जो है ढक्कन लगा के पका लेते हैं। ये देखिए सब्जी हमारी जो है, जो हमने धबड़ी बनाई है या जिसे हम पिठवानी बोलते हैं वो बनाई है, वो बहुत ही अच्छे से जो है पक रही है। अब हम इसको पका लेते हैं, बिना ढक्कन के ही हम पकाएंगे इसे पाँच से सात मिनट तक। इतनी अच्छी गाढ़ी हो गई है। चलिए पका लेते हैं। और ये देखिए पिठवाणी बनके तैयार है। दिखने में भी कितनी सुंदर लग रही है और स्वादिष्ट भी बहुत होती है ये साथियों। बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है, पारंपरिक रेसिपी है। और ये जो इसका टेस्ट आता है ये अन्य जो साग हैं या सब्जियां हैं उससे बहुत अलग आता है। और जो रोज़मर्रा की दालें हम खाते हैं उनसे भी जो है जब हम ऊब जाएं तो इस तरह की चीज़ें हम ज़रूर बनाएं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर आप बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। नई रेसिपी के साथ हम बहुत जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।